Hey guys, I'm Madhuri and welcome back. I hope you all are doing well. So guys, for today's video मैं आपके साथ एक प्रोडक्ट रिव्यू शेयर करने वाली हूँ which is Youthfull moisturizer from the brand uh, MyGlamm. So last time मैंने MyGlamm के मॉइस्चराइज़र एंड फेस वॉश दोनों का साथ में रिव्यू शेयर करा था। सो, बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन था और मेरा भी थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन ये था क्योंकि मैं इसको जब यूज़ कर रही थी तब थोड़ा समर सीज़न था मतलब स्वेटिंग होती थी उस टाइम पर मैं इसको यूज़ करती थी। तो मुझे ये प्रोडक्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा था। सो, अब मैं इस टाइम पर आपके लिए इसका विंटर के लिए रिव्यू है वो लेकर के आई हूँ क्योंकि अभी विंटर सीज़न स्टार्ट हो गया है और विंटर्स में ये वर्क करता है या नहीं सो, मैं आपको इसका ओवरऑल रिव्यू आज आपके साथ शेयर करूँगी। सो if in case आपके लिए ये वाला वीडियो कहीं से भी हेल्पफुल हो और आपको ज़रा भी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना क्योंकि इस टाइम पर मैं myglamm के काफ़ी सारे रिव्यूज़ लेकर के आ रही हूँ। सो, आप देख सकते हो मैंने इसको ऑलमोस्ट इतना खाली कर लिया मतलब 50 एम एल प्रोडक्ट मैंने यूज़ कर लिया है इसका। ओवरऑल वन मंथ यूज़ करा होगा मैंने। सो, जब मैंने इसको पिक करा था उसके 15-20 दिन के बाद मैंने इसका रिव्यू शेयर करा था अपने चैनल पर। सो, बहुत सारे लोगों ने उसका वीडियो देखा और क्वेश्चंस भी थे बहुत सारे लोगों के कि कब इसको यूज़ करें या मॉइस्चराइज़र की तरह यूज़ कर सकते हैं या नहीं। सो, ये बॉडी लोशन है बट मैं इसको फेस पर यूज़ करती थी। उस वीडियो में मैं बताना भूल गई थी सो मैंने कमेंट पिन कर दिया था। सो, जिससे कि आपको आ, पता चल सके कि मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। सो, इस टाइम पर मैं आपके लिए इस रिव्यू लेकर के आई हूँ कि इसको आप फेस पर यूज़ कर सकते हो या नहीं या विंटर्स में यूज़ कर सकते हो या नहीं। सो, इस तरीके से ये हमको पंप बॉटल में मिल जाता है। ये सारा कुछ मैंने उस वीडियो में बताया। सो ये वाटरी कंसिस्टेंसी में है। बहुत ज़्यादा हाइड्रेटेड है मतलब इसके अंदर ऑयल का बिल्कुल भी टेक्सचर नहीं है। विंटर्स के लिए आपको ये वाला पिक करना चाहिए या नहीं? सो गाइस मैं बताऊँ तो मैंने इसको जब यूज़ करा तब मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। एज अ बॉडी लोशन नहीं एज अ फेस मॉइस्चराइज़र मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा ये। और क्योंकि उस टाइम पर स्वेट करते हैं हमारे सीज़न में। काफ़ी ज़्यादा स्वेटिंग होता है। सो, मुझे उस टाइम पर ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव लगा मेरी स्किन भी बहुत ज़्यादा अच्छी हो गई थी। सो, ओवरऑल ये प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग है बट आप इसको विंटर्स में यूज़ नहीं कर सकते हो क्योंकि विंटर्स में चाहे किसी की ऑयली स्किन हो या फिर ड्राई हो या कॉम्बिनेशन स्किन हो हर किसी को अच्छे मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत होती है जो थोड़ा सा ऑयली टेक्सचर में हो। और ये वाटर टेक्सचर में है वाटर बैंक टेक्नोलॉजी इन्होंने मेंशन करा हुआ है। सो विंटर्स के लिए ये वर्क नहीं करता है। मैंने इसको मतलब जब रिव्यू शेयर कर रहा था तब तक काफ़ी अच्छा वर्क कर रहा था ये। उसके बाद जैसे ही थोड़े बहुत विंटर्स अब स्टार्ट हो गए हैं और थोड़ी स्किन ड्राई होने लगी है तो ये पूरा मॉइस्चराइज़र स्किन पी जाती है और उसके बाद भी अगर आप स्किन पर कोई और मॉइस्चराइज़र लगाते हो तभी आपको अच्छा लगता है। ओनली इसके इस्तेमाल से आपकी स्किन मॉइस्चराइज्ड नहीं रहती है। ओवरऑल ये प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा अमेजिंग है। इसमें हाइलुरोनिक एसिड है, बहुत सारे अच्छे इंग्रेडिएंट्स हैं बट आप इसको ओनली समर्स में यूज़ कर सकते हो या फिर मानसून सीज़न में ऐसे यूज़ कर सकते हो, बट अगर आप इसको विंटर्स में यूज़ करोगे तो मुझे नहीं लगता कि ये वर्क करेगा। मेरे लिए वर्क नहीं कर रहा है क्योंकि मेरी तो बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है और अभी से ही मुझे अच्छे खासे हैवी मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत पड़ती है, तो ये वाला मेरे लिए वर्क नहीं कर रहा है। बट डेफिनेटली मैंने इसकी चार बॉटल्स पिक करी है, जैसा कि मैंने में बताया था। तो चार बॉटल भले ही इसकी पिक करी है, सो मैं इसको समर्स में अच्छे से यूज़ कर लूँगी क्योंकि ये प्रोडक्ट मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है। बट अगर आप इसको विंटर्स के लिए देख रहे हो तो काम नहीं करेगा ये विंटर्स में। आप भी अगर इसको ट्राई करना चाहते हो तो समर्स में ट्राई करना काफ़ी अच्छा है, इस टाइम पर मत लेना। और मैं इसके मॉइस्चराइज़र का रिव्यू भी शेयर करने वाली हूँ, जो फेस मॉइस्चराइज़र है, मैंने अभी अभी पिक करा है, सो मैं इसको यूज़ कर रही हूँ रेगुलर बेसिस पर। सो मैं इसका रिव्यू बहुत जल्दी शेयर करूँगी और ऑनेस्ट रिव्यू शेयर करूँगी। समर में यूज़ करना है या विंटर में यूज़ करना है ये मैं आपको उस वीडियो में बता दूँगी। So guys that's all. So guys I hope आपके लिए ये वाला वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपके लिए ये वाला वीडियो थोड़ा भी हेल्पफुल रहा हो और आपको ज़रा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। Guys that's all for this video. Thank you so much for watching.